हेलो एवरीवन, आज की टॉपिक है multi cavity klystron amplifier. इसका उपयोग वेरी हाई फ्रिक्वेंसी रेंज की सिग्नल के पावर को एम्पलीफाई करने के लिए किया जाता है। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था टू कैविटी klystron amplifier के बारे में। तो टू कैविटी klystron amplifier में दो कैविटियाँ होती हैं। इसमें multi cavity klystron amplifier में दो से अधिक कैविटी होती है। इसमें एक buncher cavity जिसे रेडियो फ्रिक्वेंसी input cavity कहते हैं, इसमें रेडियो फ्रिक्वेंसी इनपुट सिग्नल दी जाती है। इसमें यह कैविटी वन होती है, cavity one input cavity and this is cavity two, यह catcher cavity है। इसके बीच में दो या दो से अधिक intermediate कैविटियाँ होती हैं। तो इस प्रकार इस तरह के एम्पलीफायर में कुल कई प्रकार की कैविटीज़ होती हैं, इसलिए इसे multi cavity klystron amplifier कहते हैं। इसका बेसिकली यूज काफ़ी हाई फ्रिक्वेंसी जैसे अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी और एक्स बैंड रेंज तक की फ्रिक्वेंसी की सिग्नल के पावर को एम्पलीफाई करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसके बेसिक स्ट्रक्चर्स में कैथोड होता है और कैविटीज़ होती हैं, buncher cavity जैसे input cavity और catcher cavity, output cavity, इसके बीच में intermediate cavities दो या दो से अधिक। कूलर होता है, कलेक्टर है, कलेक्टर के बाहर की तरफ कूलर लगा होता है ताकि यह सिस्टम पूरा ठंडा रहे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स इसी कलेक्टर पर आकर स्ट्राइक करते हैं, जिससे यह पूरा सिस्टम गर्म होता रहता है। इसके ऊपर इसके सराउंडिंग जो होती है मैग्नेट कॉइल्स लगे होते हैं। ये मैग्नेट कॉइल्स जो होते हैं इलेक्ट्रॉनों को डिफ्लेक्शन करने के लिए और इसके अंदर magnetic strong magnetic field produce करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें जो input cavity होती है, फर्स्ट कैविटी जिसे buncher cavity कहते हैं, इस यह कैविटी एनोड के रूप में कार्य करती है और इस इन सभी कैविटीज़ पर जो है पॉजिटिव पोटेंशियल क्रिएटेड होता है। पॉजिटिव पोटेंशियल के लिए इन सभी कैविटियों पर पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई किया जाता है, पॉजिटिव डीसी वोल्टेज अप्लाई किया जाता है, जबकि कैथोड पर नेगेटिव डीसी वोल्टेज अप्लाई किया जाता है और कलेक्टर पर भी जो है पॉजिटिव डीसी वोल्टेज अप्लाई किया जाता है। कलेक्टर पर अप्लाई किया गया पॉजिटिव वोल्टेज इन कैविटियों पर अप्लाई किए गए पॉजिटिव वोल्टेज के रेफरेंस में काफ़ी अधिक होता है और ये कैथोड जो होता है इन दोनों वोल्टेज का कॉमन पॉइंट होता है। कैथोड से इनको कॉमन सोर्स कॉमन पॉइंट करते हैं। इसमें हीटर जो होता है इसको हीट किया जाता है ताकि कैथोड इसको हीट करने पर कैथोड और इस पर निगेटिव पोटेंशियल अप्लाई करने से इस कैथोड से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं और ये इलेक्ट्रॉन कैथोड से निकलकर सीधे अंदर कैविटियों की तरफ से होते हुए कलेक्टर के पास पहुंचते हैं, क्योंकि कैविटियों पर पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई होता है। इसमें फर्स्ट कैविटी में रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल दी जाती है, वह इनपुट सिग्नल प्रोवाइड की जाती है जिसकी पावर को इम्प्रूव करना होता है और यह इनपुट सिग्नल जो है आउटपुट के रूप में लास्ट वाली कैविटी यानी कि इस catcher cavity से रिसीव कर ली जाती है। तो इसमें input cavity के बाद जो intermediate कैविटियाँ जो होती हैं, तो इनपुट सिग्नल जिस फ्रीक्वेंसी रेंज का अप्लाई किया गया था उसकी केवल पावर को इम्प्रूव करना होता है। तो सेम फ्रीक्वेंसी रेंज की सिग्नल आउटपुट में रिसीव करने के लिए इन कैविटियों का आपस में कपलिंग होना ज़रूरी होता है। अर्थात ये सभी जो चारों इसमें जितनी चार कैविटीज़ दिख रही हैं, सभी कैविटीज़ जो होती है आपस में कपल्ड होती हैं। ये चारों कैविटियाँ रेजोनेंट रेजोनेंट कपलर होती हैं, यानी कि इन सभी कैविटी में जब भी कोई सिग्नल इसमें फ्लो होगी तो किसी भी कैविटी से अगर आउटपुट लिया जाता है, अगर वैसे और इस catcher cavity से आउटपुट लिया जाता है तो किसी भी कैविटी से अगर ले लिया जाए तो उसमें सेम वही फ्रिक्वेंसी रेंज की सिग्नल रिसीव होगी जिस फ्रिक्वेंसी रेंज की सिग्नल फर्स्ट कैविटी में इंसर्ट की गई थी। इसके लिए ही इन सभी कैविटियों को आपस में कपल्ड किया जाता है, इनकी आपस में कपलिंग ट्यूनिंग होती है। इस एम्पलीफायर का भी बेसिक ऑपरेशन जस्ट वैसा ही है जैसा कि टू कैविटी klystron amplifier का था। इसमें भी जब कैथोड से इलेक्ट्रॉन्स एमिट होते हैं, क्योंकि कैथोड पर निगेटिव पोटेंशियल अप्लाइड है, तो ये कैविटियों की तरफ शिफ्ट होते हैं क्योंकि कैविटीज़ पे पॉजिटिव पोटेंशियल अप्लाइड है। जब ये इलेक्ट्रॉन्स फर्स्ट कैविटी यानी buncher cavity में आता है तो इसमें यदि कोई इनपुट सिग्नल अप्लाई है, जैसे यहाँ पे दिखाया जा रहा है रेडियो फ्रिक्वेंसी इनपुट, तो यहाँ पर जब कोई इनपुट सिग्नल प्रोवाइड करते हैं तो यह इनपुट सिग्नल इस इलेक्ट्रॉन के वेलोसिटी को परिवर्तित करती है, क्योंकि इस कैविटी से पहले जो कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, जिस स्पीड से भी इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उनकी वेलोसिटी सेम होती है। और जब ये इस कैविटी में आते हैं तो रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल के साइकिल्स के अनुसार, उनके फेज के अनुसार इन पर डिफरेंट डिफरेंट फोर्स एक्ट करने लगता है इलेक्ट्रॉन्स पर। जैसा कि हम प्रीवियस वीडियो में बताए थे कि जब कोई इलेक्ट्रॉन इस कैविटी के पास पहुंचता है तो यदि इस कैविटी में अप्लाई की गई इनपुट सिग्नल का फेज़ ज़ीरो है, यानी कि ज़ीरो पोटेंशियल है, ज़ीरो वोल्ट पर है, तो उस समय यह सिग्नल इस इलेक्ट्रॉन की स्पीड में कोई परिवर्तन नहीं करेगा और यह इलेक्ट्रॉन इस कैविटी से बाहर नॉर्मली उसी स्पीड से बाहर निकलेगा जिस स्पीड से वो इंसर्ट किया था। और यदि कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन आता है उस समय इस इनपुट सिग्नल का फेज अगर पॉजिटिव गोइंग है यानी पॉजिटिव पोटेंशियल पर है तो यह पॉजिटिव पोटेंशियल वोल्टेज इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करेगा, जिससे इस इलेक्ट्रॉन की स्पीड बढ़ जाएगी और यह इलेक्ट्रॉन इस कैविटी से जब बाहर निकलेगा तो उसकी स्पीड बूस्ट हो जाती है, जिससे वह बढ़ा हुआ इलेक्ट्रॉन बूस्ट हुआ बूस्ट स्पीड का इलेक्ट्रॉन जो है प्रीवियस वाले इलेक्ट्रॉन को कैच करने की कोशिश करता है। और यदि कोई तीसरा इलेक्ट्रॉन इस कैविटी में आता है और उस समय input radio frequency input signal का सिग्नल का निगेटिव फेज चल रहा है तो यह इलेक्ट्रॉन के स्पीड को रिटार्ड करेगा, जिससे इलेक्ट्रॉन जब इस कैविटी से बाहर निकलेगा तो उसकी स्पीड डाउन हो जाती है। तो इस प्रकार यदि कोई इलेक्ट्रॉन पहले निकला हुआ जिस समय रेडियो फ्रिक्वेंसी इनपुट सिग्नल का निगेटिव पोटेंशियल है तो उस इलेक्ट्रॉन की स्पीड इस कैविटी से निकलने के बाद सबसे स्लोअर होगी। और यदि जब कोई इलेक्ट्रॉन आया है जब उस समय रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल का जीरो पोटेंशियल वोल्टेज है तो उस समय इलेक्ट्रॉन जब निकलेगा तो उसकी स्पीड नॉर्मल रहेगी। और जब उस समय जब कोई इलेक्ट्रॉन आता है जिस समय रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल का पॉजिटिव कोई वोल्टेज है तो उस समय उस इलेक्ट्रॉन की स्पीड को वह सिग्नल बूस्ट करेगा, जिससे वह एक्सेलरेट हो जाएगा। तो इस प्रकार ये तीनों इलेक्ट्रॉन जो होते हैं आगे जब intermediate cavity में पहुंचेंगे तो ये आपस में एक दूसरे को कैच कर लेंगे और बंच बनाने लगेंगे, जिससे इलेक्ट्रॉनों की बंचिंग प्रोसेस इस intermediate cavities में होती है। Intermediate cavity buncher cavity और कैविटी कैविटी के catcher cavity के बीच में होती है।
तो इस प्रकार input cavity से पहले इलेक्ट्रॉन सिंगल सिंगल निकलते हैं एक लीनियर बीम के रूप में, जबकि इस कैविटी के बाद ये सब इलेक्ट्रॉन्स आपस में बंच बनाने लगते हैं और ये बंच बनाए हुए इलेक्ट्रॉन इन intermediate cavity से होते गुजरते हुए output cavity की तरफ जाते हैं। और यह इनपुट सिग्नल जो अप्लाई की गई है, इस इनपुट यह इनपुट सिग्नल फ्लो होते हुए output cavity की तरफ पहुंचती है और ये बंच बने हुए इलेक्ट्रॉन्स अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए output cavity की तरफ जाते हैं। जब इन बंच बनाए हुए इलेक्ट्रॉनों की एनर्जी रिलीज होती है तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है और ये एनर्जी जो रिलीज होती है वह इनपुट सिग्नल को प्रोवाइड होती है, जिससे इनपुट सिग्नल का वोल्टेज मान, करंट मान बढ़ जाता है, जिससे उस सिग्नल का पावर इंप्रूव होता है। जब यह radio frequency signal output signal output cavity के पास पहुंचती है और बंच बने हुए इलेक्ट्रॉन्स इस कैविटी के पास पहुंचते हैं तो इसके बाद भी कलेक्टर पर हाई पोटेंशियल क्रिएटेड है, जिससे ये ये बंच बने हुए इलेक्ट्रॉन कलेक्टर पर आकर रिसीव हो जाते हैं। क्योंकि कलेक्टर पर अप्लाई किया गया पॉजिटिव पोटेंशियल इन कैविटीज़ से काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए फाइनली सभी इलेक्ट्रॉन्स कलेक्टर पर आकर रिसीव हो जाते हैं। यह प्रोसेस कंटिन्यूअस चलती रहती है और इस प्रकार ये बंच बने हुए इलेक्ट्रॉन इन कैविटियों से गुजरते हुए जब गुजरते हैं तो अपनी एनर्जी को रिलीज़ करते हुए फाइनली कलेक्टर पर रिसीव हो जाते हैं और इनकी एनर्जी रेडियो फ्रिक्वेंसी जो इनपुट सिग्नल है, यानी वह सिग्नल जिसकी पावर को इम्प्रूव करना है, उस सिग्नल को एनर्जी मिलती है, जिससे इस सिग्नल के पावर मान काफ़ी लेवल तक बूस्ट हो जाता है। जितने भी पावर मान की रिक्वायरमेंट होती है उस लेवल तक यदि उसकी पावर इंप्रूव हो चुकी है तो उस समय इस कैविटी catcher cavity यानी कि output cavity से उस रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल को आउटपुट के रूप में रिसीव कर लिया जाता है। चूँकि इलेक्ट्रॉन्स काफ़ी बंच बनाकर काफ़ी हैवी मात्रा में इस कलेक्टर पे काफ़ी हैवी स्ट्राइक से, हैवी वेट से स्ट्राइक करते हैं या काफ़ी फास्ट स्पीड से स्ट्राइक करते हैं, जिससे बार बार इस पर कलेक्टर पे स्ट्राइक करने की वजह से यह कलेक्टर काफ़ी गर्म होता है, जिससे पूरा सिस्टम गर्म होने लगता है। तो इस पूरे सिस्टम को कूल करने के लिए कलेक्टर पे कूलिंग प्रोसेस होती है, जैसे वाटर पंप या फिर कोई कूलिंग प्रोसेस अपनाई जाती है ताकि यह कलेक्टर ठंडा रहे और पूरा सिस्टम कूल रहे। तो इस प्रकार यह पूरा सिस्टम आ, किसी भी इनपुट सिग्नल, वीक इनपुट, किसी भी रेडियो फ्रिक्वेंसी इनपुट सिग्नल या किसी भी माइक्रोवेव इनपुट सिग्नल, यानी जिसकी पावर लो है उसकी पावर को इम्प्रूव कर देता है इलेक्ट्रॉनों की बंचिंग प्रोसेस से एनर्जी को रिलीज कराते हुए। इसमें एक चीज़ है कि इसमें चार कैविटी या फिर इसमें जनरली यहाँ पे चार कैविटीज़ दिख रही हैं और इसके बीच में भी जो दो कैविटियाँ दिख रही हैं इसमें कई सारी कैविटीज़ हो सकती हैं। जितनी ज़्यादा कैविटी होगी एनर्जी का मान उतना ही ज़्यादा होगा। तो इसमें नंबर ऑफ तो इसमें नंबर ऑफ कैविटीज़ की संख्या बढ़ाने से, जो नंबर ऑफ कैविटीज़ की संख्या बढ़ाने से इलेक्ट्रॉनों को इस कैविटी, फर्स्ट कैविटी से लास्ट कैविटी यानी कलेक्टर तक पहुंचने में काफ़ी समय लगे लगेगा, जिससे ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी एनर्जी काफ़ी ज़्यादा समय के लिए रिलीज़ करेंगे, जिससे इनपुट सिग्नल की पावर काफ़ी ज़्यादा तक बूस्ट हो सकती है। तो इस प्रकार multi cavity klystron amplifier में जितनी ज़्यादा मात्रा में कैविटियाँ होंगी, इससे मिलने वाले आउटपुट सिग्नल का पावर उतना ही ज़्यादा होता है।
इस एम्पलीफायर के अगर एडवांटेज, ड्रॉबैक्स और एप्लीकेशन को देखें तो इस एम्पलीफायर का की एडवांटेज जो मेन होती है वह वह यह होती है कि यह amplifier basically ultra high frequency या इससे भी ऊपर एक्स बैंड फ्रीक्वेंसी रेंज यानी वेरी हाई फ्रीक्वेंसी रेंज की सिग्नल के पावर को इम्प्रूव करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। यह अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी और एक्स बैंड फ्रीक्वेंसी रेंज के सिग्नल के लिए थर्टी से सिक्सटी डीबी तक पावर देता है। इसकी एफिशिएंसी लगभग सेवेंटी परसेंट तक होती है, तो ये काफ़ी एफिशिएंट एम्पलीफायर माना जाता है। अगर इस एम्पलीफायर के ड्रॉबैक्स की बात करें तो यह चूँकि यह amplifier very high frequency, ultra high frequency range की सिग्नल को एम्पलीफाई करने के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए यह वीक माइक्रोवेव सिग्नल को एम्पलीफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल नहीं हो सकता है। This amplifier can't use for weak microwave signal. और इस एम्पलीफायर में कैविटी की संख्या काफ़ी अधिक होने की वजह से इसमें इलेक्ट्रॉनों का कैथोड से कलेक्टर के पास स्ट्राइक होने में ट्रांजिट टाइम काफ़ी समय लगता है, जिसलिए इस एम्पलीफायर की नॉइज़ काफ़ी हाई होती है। तो इस एम्पलीफायर की नॉइज़ काफ़ी हाई होती है। इस एम्पलीफायर की नॉइज़ लेवल लगभग पच्चीस डीबी तक होती है, जिसलिए यह इस जो कि यह इस एम्पलीफायर का काफ़ी मेन ड्रॉबैक्स में आता है। तो यह एम्पलीफायर बेसिकली हाईली नॉइज्ड और वीक सिग्नल को एम्पलीफाई करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। इस एम्पलीफायर के एप्लीकेशंस की बात करें तो इसका बेसिकली इस्तेमाल अर्थ स्टेशन में, ट्रोपोस्केटर लिंक में और हाई रेंज की राडार एप्लीकेशंस में इसका इस्तेमाल होता है। जैसे अर्थ स्टेशन जैसे सैटेलाइट सिस्टम में जब किसी सिग्नल को भेजना होता है सैटेलाइट की तरफ, तो वहाँ पर अर्थ स्टेशन में इस प्रकार के एम्पलीफायर का इस्तेमाल होता है जिस सिग्नल को एम्पलीफाई करके भेजना होता है। और ट्रोपो स्कैटर लिंक में भी और हाई रेंज की राडार एप्लीकेशंस में जैसे very long radar range radar range applications जो होते हैं, यानी काफ़ी हाईली मिलिट्री पर्पज़, काफ़ी हाई रेंज रेंज के जो एप्लीकेशंस होते हैं, जहाँ पर राडार हाई फ्रिक्वेंसी रेंज की और हाई पावर की फ्रीक्वेंसी सिग्नल की रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ पर इस प्रकार के एम्पलीफायर का यूज़ किया जाता है। तो इस प्रकार यह multi cavity klystron amplifier very high frequency range, ultra high frequency range और एक्स बैंड फ्रीक्वेंसी रेंज के सिग्नलों के पावर को इम्प्रूव करने के लिए यूज़ किया जाता है। Thank you.